गुद मारिंग फ्रेंग्स पड्रिलेटर के अंदर हम लोगोंने बेजिक धियरी देखें कल की वीडियो के अंदर मैंने आप लोगों को चार सम कराए थे चार सम कराए थे स्टुडंट चल अब हम लोगाई क्वेश्चन नंबर फाइव के अंतर स्टुडंट आज से आपलों मेरे साथ में थोड़ा वर्ग करते जाओ बराबरे तो हम लोग टाइम को थोड़ा बचा पाएंगे चल प्वेश्चन नंबर फाइव इन प्वाड्री लेटरल एबी सीडी चल सबसे फ़स्ट प्वेश्चन पड़ते जाएंगे फिगर बनाते जाएंगे तो हमारा काम इसी हो जाएगा इन प्वाड्री लेटरल एबी सीडी चल प्वाड्री जाएंगे इसतना मत्रब्ट क्या होगा शुडन्त एंगल एंगल बीज के एंगल बीज सेवन पी आप या पीर फिर एंगल की इस को सब्सक्राइए तरें आपा हरेंगें इसका किता है तो प्क अरज पहती है और इंगल किशनोर एंगल वेशार ऐंगल के तो तो पाइसर आपहें क्लियर स्टुडेंट तो कैसे करेंगे कल मैंने आपको 1,2,3,4 चार संब कराएं स्टुडेंट आपको पता है कि क्वाईरी लेटर की चार एंगल का प्लस कितना होता है वैं इसमें से तीन एंगल हमारे पास है जैसा लिए शकते है कभई फ्याली निए यह फर्मिला लिखेगे कभई लीना फ्ट्री लेटरल एवी लिस्टे लेए स्टुडेंट इसके चार एंगल का प्लस फर्मिला बनाएगा फिर फर्मिला में वैल्यू रखेगे इसके चार एंगल को से एंगल A प्लस एंगल B प्लस एंगल C प्लस एंगल D is equal to 360 चार एंगल की वैल्यू रखें तो 70 एंगल बी 70 एंगल C 100 प्लस एंगल D is equal to 360 चार एंगल कभई अशन करें कभई 70 प्लस 70 140 प्लस 100 प्लस एंगल D is equal to 360 240 को साम्य लेजा कर माइनस करें तेंगल D is equal to क्या होगा student 360 minus 240 होगा? कभई 360 minus 240 एंगल देख एंगल देख इतना होगा वहां कर सकते हैं कर सकते हैं आप लो कर लो स्टुडांट यह ऐसा इंटे सारे सम्सॉल करने के नहीं है जो जरूरी है वह करेंगे क्योंकि सब्सक्राइब कर सकते हैं कि नहीं कर सकते हो पक्ता है चलो होगया निकाल देख भी स्कोब चलो नेक्स सम्कर्ण परवावलों फैर विश्ट पर लेना इस्टुडट और निकर बनाने का टाय करना कैसे निकर बनाएं चलो नेक्स सम्कर्ण इसका इवे ट्रैपीजियम पाद मैंने आपको बोला था स्टुडट कि वह जब कोई क्वाट्री लेटर में दो साइड पहले नाल होगा तो ट्रैपीजियम ही होगा चलो क्या इवे इनाल ट्रैपीजियम फीक्यो आरेज स्टुडट परिया रोग्रा, रोमवास इसके तर सीधे आप नेम दिखें होगे तो चले गया कभए इवीजिदी बढ़िए आपर एंसा नहीं होगा यापर क्या स्टुडट इसके अपर थेखो तो इनाल ट्रैपीजियम पीक्यो आरेज अइसा कूछ है आपके पास पी एस पैरेलल क्युवा यह दो साइड कभे शुराट फेशन की शुरुवा कैसे होती हो कभे इन पड्री लेटरल पीक्यू वारेस पैरेलल क्युवा यार कि कोई भी सम की अंदर ऐसा पैरेलल एक साइड आए तो तुरा कापके दिमाग में पांच जार वड का बल्म जलना च पीक्यू आरेस अंदर नहीं लिखे देरा देखो कौन्सी जो साइड कैरेलल है पी एस को उपर रखें काप रखेंगे शुडन उपर और दूसरी साइड कोंसी ये क्यू आर क्यू आर को नीचे रखें प्लिया पहली साइड उपर ये दूसरी साइड में नीच चरो आपने की दूसरी अकर दें रखने के बाद कमपादसरी 체क करना में फो फोल रहा वो अच्छे से सुनो कम ये पी एस पैलियम पी ऐनाद क्यू आर क्यू आर आर क्यो आर क्यूं साइड क्यू आर क्यू आर आर अ एस बनता लेती नहीं बनता देगो पी प्यू आ एस तो बरोगा ना बने तो यह जो नीचे साइड रखें उसको क्या कर देना है इंटर चीज कर देना क्लिया स्क्ति च अब हमारे पास क्या है वे इंगल पी राटियो एंगल क्यूं इसलिए ओवांदे जब्ड़ गारे करा रिके ज़ाना फ्रेष्योν आए एंगल भी एक्स कंपलसरी लगा देना और स्टुडार ये ट्रेपेजियम के सम दिल लगा कर करोंगे एक सम दो मार्क में आये गारी बराबरे चलो एंगल आर इतने का है वहें 99 तो अमेर क्या फाइल करना है वहें इतना है वहें इतना है वहें इतना है वहें 99 यार कि आपको क्यों से एंगल फाइंड करने कि पी में इतना है यार कि फाइंड करना है क्यों फाइंड करना है और एस फाइंड करना है स्टुडट कल की वीडियो में सबसे लास्ट में कल की वीडियो में सबसे लास्ट में मैंने ट्रेपीजियम में आपको कुछ सिखाया था यादाता है कभी ट्रेपीजियम में एंगल फाइंड करने का सम आए पहले फीगर बन और ये नीचे वाला, फिगर में देखो पहले, बढ़ के उपन चल करो, तोब है ये उपर वाला और ये नीचे वाला, ये दोनों एंगल का प्लस, कितना देना है आप लोगों को वर एंटी लेके काम करना है, यानिके क्या होगा, एंगल बी प्लस एंगल क्यू इस इक्वार कभी भी घलती से स्टुडन, एंगल बी प्लस एस नहीं लेना है, पडोसी पडोसी नहीं लेना है, उपर वाला और नीचे वाला भी लेना है, तो क्या लिखेंगे, एक सबत में आ रहा है, उपर से जा रहा है, क्या लिखेंगे, ये उपर वाला एंगल और ये नीचे वाला यहां पर भी ट्रेपीजियम आए दिमार में 5000 वाड का बल्व जलना चाहिए पहले प्रापर दिगर बनाएंगे फेल कौन सा भैं यह उपर वारा एंगर और नीचे वारा इंदो ही एंगल में तो क्या दिए कि इतना लेपर छोड़ देना नहीं है श्टुडन या पर कंपल सरे आपको प्रोपर्टी लिखनी कल मैंने लिखी दिये प्रोपर्टी नहीं लिखोगे तो एक भी मार्क अस्रम का नहीं दिएगा क्या दिएंगे इंटीर अंगल आपको लिखी देने प्रोपर्टी इंटीर अंगल और सेम साइड यह कंपल सरी प्रोपर्टी लिखी दिए सेम साइड और ट्रांस वर्सर लिया अवैं यह प्रोपर्टी प्रोपर्टी लिखोगे बराबरे एक्जागी रखोड़े ऐसा समझ कर ली हमें चलना यह प्रोपर्टी प्रोपर्टी लिखोगे जिरो बाल में अच्छाला सो प्रोपर्टी लिखी लिखअँ है बाये बायी फ्रोपर्टी लिखोगे जिरो यह प्रोपर्टी रिकोन सरी Pas प्रोपर्टी रिखो तो 7 x, तो 7 x 18 is equal to 126, और angle q is equal to 3 x, 3 x 18 is equal to 54, चलो भी आपक्षिम बिल गए हैं, आर अप्टे पास है, s find करता है, तो s find करना तो field से, इसकी जैसे क्या formula ले सकती student, angle s plus angle r is equal to 360, अरे स्वारी, वर इडिस के जैसे, बट हम लोग क्या करेंगे, एक ही बार ये formula यूज़ करेंगे, दूसरी बार आपको बता चलो, pr को मिल गया, q आपको मिल गया, r आपके पास है, अभी जा आपने एक सम किया, तो एक quadrilateral के, चार एंगल का, प्लस, कितना होता है student, 360 होता है, उसका भी उस कर सकते है, या तो दूसरी मेंटर क्वान से, ये जो यूज़ की, वो भी आपको कर सकते हो, बट second वाली अच्छी है, वो भी उस कर दे, बाव क्या लिखेंगे, एस सा फाइन करने के लिए student, तो एक पी ना ein facilateral, P, Q, R, S, इसके चार एंगल का, प्लस कितना होता, एंगल P, एंगल Q, प्लस, एंगल R, प्लस, एंगल S, is equal to 360, छो पी, आप कितने का लिखा है, वर्यटे इंगल 6, प्लस 54, आप कितने का लिखेंगे, 99, प्लस, एंगल S, is equal to 360 ये ती होगा क्रो श्रुट ये तो होगा क्रो 180 होगा 180 में 99 99 प्र करो 180 279 plus angle S is equal to 360 therefore angle S is equal to 360 minus 279 therefore angle S is equal to MP1 बोलो आप बर्सों के आएसे trapezium में सम्प बहुत सारे आएवाले श्रुटन तो trapezium में क्या आएवाले तकी की सबसे पहले ये interior angle वाले प्रोपर्टी यूज़ करेगा और चौथा angle खाइट करने पे लिए ये वाले लाइटर यूज़ करेगा वाइटरे लेटरल के 4 angle का प्लस कितना पोता है 360 प्रियर स्टुटन करो ये वाला पूला सब फिर आगे बढ़े हम लो लेटर इस्टुटन करें इस दर्म की घुक छुक है फिर शुष्व करने की तर्मी लाइन चुझा, वाले शुदार जाते है की तर्मीज़ की बहुत सारे सलवाने बार शुदार दॉश्भण करने बहुत सारे साहने की आप मेंदे साफीं आपको मेनद करनी है मैं तो सिर्फ अब ही तो तूंगा बराबले शुदन चलो सब्सकों नेक्स्ट पिशन रोटास भीगर वना चलो क्या आए मैं इनर ड्यपीजियाँ पीचु आरेस पेस पेरिललल क्योर से यही वादि भीगर वने थी शुदन पेस पेरियलल क्योर तो पेस उपर आएगा क्योर नीचे आएगा कभी इन द्रेपिजम PQRS, P S parallel QR, अंगल P ratio, अंगल S is equal to 4 ratio 5, याँबर किसका ratio राशुड़ांट? अंगल P ratio, अंगल S is equal to, क्या है राशुड़ांट? 4 ratio 5, चरव एंगल पी बिल्ट या रखेंगे एंगल पी इस इक्वाद तो 4x और एंगल q और सॉरी एंगल s is equal to क्या रखेंगे 5x फिर क्या है student एंगल q is equal to कितना है भाई 72 है बराबर इंदर एक मेरे क्यां से मिस्टेक है एंगल p ratio एंगल s सॉरी एंगल p ratio एंगल q करते हैं बराबर एंगल p ratio एंगल q करते हैं q is equal to 5x और एंगल r is equal to 72 चेंज करतो क्यों मेरे बिल्ट इंगल p ratio एंगल q 4 ratio 5 एंगल r 72 चेंगे 4x या आपर क्या इंगे 5x या आपर क्या इंगे 72 आपको एंगल p एंगल q एंगल s find करने प्लेयर चो चलो सबसे परस्ट क्या इंगे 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 आपको मेरे अभी सिखा दिया कभे ये p और q का प्लस इतना शो करोंगे check marketing show करों करों चलों सबसे परस्ट क्या इंगे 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 जिए प्लस अंगल क्यो इस इकुल तो वर एंदी ब्रेकेटी अंगर क्या रिपी दिशुड़ार इंपियर एंगल और सेम साइट और ट्रांसफर्सर अब आपको याद रखकर ये शीट में प्लिखे रहा है अब मैं गड़ी गड़ी नहीं दिपने वालाओ क्या रिखेंगे ये दोरोगा प्लस 180 शोगिया पुरते श्क्रिक्मेंट आही जाना ची चला अब पी कितना है वे 4x plus 5x is equal to 180 9x is equal to 180 x is equal to 180 upon 9 therefore x is equal to इतना है वे 20 आहेगा नहीं से करेंगे तो चला इसके वार से P और Q आहेट कर लो तो वे एंगल P is equal to 4x is equal to 4 multiply 20 is equal to इतना है वे 80 आहेगा और एंगल Q is equal to 5x तो 5 multiply 20 is equal to 100 चला पी और Q बिलके अभी S fine करना है आप लोग आगे मड़ो के अभी सिखाया इतना पुरा करो फिल S fine करो चला क्या रिखे के S के लिए तब है P न पाट्री आप नीजे लिखो के बराबरें इन पाट्री लेडरल P Q R S अंगल P प्लस अंगल Q प्लस अंगल R प्लस अंगल S is equal to 360 चला पी इतना रहे आप लो 80 प्लस 100 प्लस अंगल R कितने का है वे 72 प्लस अंगल S अंगल S is equal to 368 इन पाट्री लोगा प्लस अंगल 182 प्लस अंगल 252 प्लस अंगल S is equal to 360 प्लस अंगल S is equal to 360 minus 252 प्लस अंगल S is equal to emergency 101 प्लस अंगल S बोला बैसेज्ट रापी जेपने समाथ कर सकते हो है कि नहीं कर सकते हो बोलो करपाओ के मस्त समेन ट्रफिजियम के दो मार्क में मिले वाला को ये दो यार्क दो में भी मिल सकता है तीन मार्क के अंदर भी आपको मिल सकता करो जल्दी पड़ा पड़ चलो शुरण नेक्स्ट सम के अंदर जाए भाई चलो नेक्स सम कोंसा है हमारा एक नंबर इनर ट्रेपीजिया फीवी सेडे चलो पड़ एक ट्रेपीजियम बनाव शुदा चलो बहुत मजारे वाला आज आपको कुपन विडाक्स आएगा तो बहुत आपको मैंस कर सकती समझेए चलो बहुत क्या आएगे वाई इनर ट्रेपीजियम एवी सेडे एवी पैरेलल सेडे चलो पड़ एक ट्रेपीजियम बनाएगे शुदान चलो क्या है एवी पैरेलल सेडे आपने हैसेलत एवी उपर सेडे नीचे चलो रहती आप चेक करों क्या ADCD क्वार्डिलेटर बंता है भाई देखो A B B C बंता ABCD बंता नहीं ये तो आपक्या गरों की शुदान देखो यह दोरों कोई इंटर चींज आप कर सकते हों कर सकते हो ही करना ही पड़ेगा वना के आंसर गलत आएगे देखो एवी पैरेटर सी रिखे एवी उपर गठा तो C जा रखेंगे इधर रखेंगे तब ही जागा क्या बनेगा एवी सी प्लेयर पहले मैंने जान बुचकर करती की थी इस आप थोड़े एक्यूरेट हो जाओ एवी उपर और नीचे सी रखेंगे आंसर आजाएगा बढ़ आपका अंसर कैसा होगा गलत होगा प्लेयर अब सबद्य आगया वह यह रखने के बाद यह दो प्लेयर रखने के बाद खास चेक करता है क्यों एवी सी बी प्रॉपर मैना में क्लॉक्वाइज या तो एंटी क्लॉक्वाइज एवी सीडी ही बनना चाहिए चुरह आप आगे बढ़ो क्या है बही एंगल बी इस इक्वाट टो 60 चुरह एंगल इदेने कारे मैं 60 एंगल बी इस इक्वाट को 100 दें 5 एंगल एंड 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 एंगल सी चलो बी आपके पास है एंगल आपके पास है क्या पाइंड करना है ए और सी अब आपके पाईड़े आ चुपा होगा सबसे पाईड़े क्या लिखेंगी स्टूडन कों से दुएंग अब आपके प्लस चुप करेंगी ए और डी उपर और नीचे वाला लिखो चलो क्या लिखो के आपके आपके लोग एंगल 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 टी इस इक्वाल टू हाँएड चलो याह ब्रेकेत ने दर जो स्टेक में तें वो लिखडार चलो जल्दी पड़ा पर ब्रेकेत में क compulsory लिखना है, क्या रिखोंगे, interior angle of the same side of the transversal, अभी यह आपको करना है, चलो इसमें value रखो, लिख दिया, interior angle of the same side of transversal, चलो, angle A, angle B कितने का है, angle A, plus 100, is equal to 180, चलो, 100 को minus कर दे, तो angle A, is equal to 180, minus 100, therefore, angle A, is equal to, कितना आ गया है, 80, मिल गया, angle A, चलो, A मिल गया, D हमारे पास है, B हमारे पास है, C find करना, चलो, आप लोग करो, दो समयने आपको कराए, अब C find करना है, तो क्या रखोंगे, आप लोग रखोंगे, क्या रखोंगे, तब है, E नो, 40 लेक्र, के बीस से गे, angle A, plus angle B, plus angle C, plus angle D, is equal to 180, चलो, angle A कितने का है, भाई, 80, B कितना है, भाई, 60, C, C आपको 5 करना है, और D आपको कितना है, भाई, 100, is equal to 180, कीनो का प्लस करो, कब है, 100, plus 80, 180, plus 60, 240, plus angle C, is equal to, sorry, मेरे एक मिष्टेक होगे है, भाई, आप बोलो जो खरें, वीडियो में से, या पर चाहिकल का प्लस कितना होता है, 360 होता है, तो कुछ बोलते हैं नहीं हो, यार, 360, चाहिकल का प्लस कितना है, 360, चाहिकल का प्लस कितना है, भाई, 120, आगे हैं, बुल अप्लस कितना है, सम कर सकते हो, तो नहीं कर सकते हो, चलो, सेम साम तेन नंबर का, सेम साम तेन नंबर का है, स्टुड़न, चलो, तेन नंबर का सम करते हैं, फिर बहुत सारे भूमर्ट में भी आज आपको मिलने वादे हैं, कल पर आगे हो, और आज थे, एसाइनेट में इसे, बहुत सारे सम भूमर्ट में मिलेगी, आपको सम करके मुझे सेम करने ही है, चलो, जाते हैं स्टुड़न, हम लोग टेन नंबर के सम के अंदर, पिनल ट्रेपीजियाम, PQRS, चलो, बहुत सम भी गरें, चलो, बनाएंगे, एक ट्रेपीजियाम बनाएंगे, चलो, बनाया आँए ट्रेपीजियाम, A B parallel C, देखो A B, C और B इदर रखेएंगे, A B सिरी बन गया स्टुड़न, A B सिरी बना चलो, एंगल A is equal to, एंगल B is equal to 60, एंगल A 60 है, एंगल B 60 है, क्या भाइक करना है, एंगल C और एंगल B भाइक करना है, आई डे आ गया, अभी उपर वाला किया, वैसे ही ये सम करना है, चलो, सबसे परस्ट क्या लिखोंगे student, कौन से दो एंगल का प्लास वर एडी शो करोंगे, A और D का, जो सबसे परस्ट क्या लिखेंगे, एंगल A प्लास एंगल D is equal to 1 AD, चलो, ब्रेकेट वाला स्टेटमें ल लिखेंगा लिखोंगे, interior angle of the same side of transversal, बरबरे, दोनों supplementary होते हैं, आप लोग पड़े और थियोरम में, कभें, transversal के, दो parallel line के transversal में, जो interior angle आते हैं, दोनों supplementary होते, इसके करदे हैं, दोनों का प्लस कितना होता हैं दे, वाले एंगल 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 एंग 60 plus angular D is equal to 180, therefore angular D is equal to 180 minus 60, therefore angular D is equal to कितना होगा वैं, 120, चलो नहीं दिल गया, अब आप लोग C find curve, quadrilector का यूज करदे, C find curve, करो चलो जोदी बढ़ा होता हैं, चलो, क्या हैंगे हैं, अब एंग इना, quadrilector, ABCD, angle A plus angle B plus angle C plus angle D is equal to 360, 60 plus 60 plus angle C plus 120 is equal to 360, 120 plus 60, 180 plus 60, 240 plus angle C is equal to 360, therefore angle C is equal to 360, minus 240, therefore angle C is equal to 360 minus 240, therefore angle C is equal to कितना हैगा वैं, 120, 20, 50 50 50 60 60 60 60 80 80 61 99 कर सकते हो कि नहीं कर सकते हो चाहिए इसके नेक्ष्ट वाला सब्सक्राइब ट्रेपीज यह वाला है यह तेन नमडर पीक्यू वाला पीक्यू वाले सब्सक्राइब आप लोग भीगर बनाओ प्रोष्मिड अभी तक जो सम कराएं समझ में आ रहें उपर से जा रहें पका कल वाले कराएं थी चार सम वह समझ में आए थे आज जो कराएं ट्रेपीजियम वाले वह समझ में आते हैं तो ऐसे दूसरे सम अब आपको में मिलने वाले बराबरे बहुत सारे हैं मेरे पास चलो नेक्स अब में जाते ईलन ट्रेपीजियम पीक्यू आरेस समसे पहले एक पीजियम रहें के स्टुडन शलो परसी तो तो साइट पेक्वी पेरेलल ँए रहें यहां पीक्यू आपने एसा रखने के बाद कंपल्सरी चेक करना है क्या प्रिक्यू आर एस बन गया बन गया है चुरह आगे बढ़े एंगल पी इस इंवर्ड टुप्टी चुरह एंगल पीप्टी फिर एंगल आर वर्मण जीयो फाइंट यह करना है वैं एंगल क्यू एंड एंगल एस दोनों फाइंट करने है चलो सबसे फर्ष फॉर्मिला आपको आही गया हुदा आप सम्करोगे धोड़ा पाड़े चलो सबसे फर्ष कुंसे दो एंगल का फ्रस करोगे ख्रोड इस एंगल पी प्लॉस एंगल स अला एटा हो। général अछलों के लिखना है वो लीखना काम तमाम करो इंटिर्य एंगल पिम्ट सेंग साइंध वफटैंस्वर्सर चल्ड हो गया चल्ड इसमें वेल्यू रखो 50 प्लॉस एंगल S is equal to 180 therefore angle S is equal to 180 minus 50 therefore angle S is equal to कितना है वे 130 चल्ड है एंगल S मिल गया अब S मिल गया Q fight हना है आप लोग थोड़े खूद आगे बड़ो मैं आता हूँ अपके साथ में पहले आप लोग आगे बड़ो अब क्या लिखने वाद है वाद करें आप लोग खूद लिखोगे कब एंग इना quadrilateral PQRS इना quadrilateral PQRS एंगल P प्लस एंगल R प्लस एंगल S इस इक्वल तो 360 चलो तो 50 प्लस एंगल क्यों थाइन करना है Q, R कितना है वही 110, S कितना है वही 130 इस इक्वल तो 360 चलो इनका प्लस करो देखो 130 प्लस 50 180, 180 में 110 एन करो तो 290 प्लस एंगल Q इस इक्वल तो 360 देखोर एंगल Q इस इक्वल तो 360 मिनस 290 देखोर एंगल Q इस इक्वल तो 70 बढ़ा कर सकते हो अप लोग इनहे कर सकते हो पूरा कर लोग बोलो शुदन कल जो समकराय थे वो आज जो समकराय वो समझ में आते आप लोगों को बनी आते कि जहाँ पर रेशियो आए वहाँ पर पीछे क्या लगाने वह एक्स लगाए रेशियो के बीछे क्या लगाना है शुदन एक्स और एक्स से लगाने पार पहले एक्स की वेल्यू फाइड करेंगे उसके उपर से एंगल फाइड करेंगे अब ज़रा आप अपना एसाइमेंट अपने हाथ में ले लो क्योंकि बहुत सारे समकराय में बिलेवाले कभ़े ज़रा यापो question number इलेवाले क्या आप कर सकते हो वे कभ़े एंगल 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 स्वारी A 50 B 75 C 100 D 5 करना है कर सकते हो अभी सुबह में पहला समय सा कराया मैंने आपको 5 नंबर वाला सम देखो यह आपको homework में करना है चलो question number 5 कर सकते हो वे homework के अंगल इने कर सकते हो वे एंगल P ratio angle Q, ratio angle R, ratio angle S 3 ratio 4 ratio 5 ratio 6 कर सकते हो X ले कर परे X find करो के फिर एंगल 5 करो के चलो फेर question number 13 कर सकते हो एंगल A 80 लोगे 5 नंबर वी दरा एंगल B 80 लोगे एंगल C 110 लोगे और एंगल D find करना है कर पाओगे चलो question number 14 कर पाओगे एंगल का ratio इतना है भाई शायद कोमा हो चुका है कोमा के बडले में ratio का सिंवल कर देना 1 ratio 2 ratio 3 ratio 4 कर पाओगे यह नहीं कर पाओगे कभाई एंगल एंगल इतना होगा 1 यानकी only x एंगल B 2 x एंगल C 3 x एंगल D 4 x हो जाएगा चलो फिर 15 नंबर कर पाओगे देखरों तो वो भी ratio वाला है फिर 16 नंबर x वाला है x वाला भी प्रजेक कर आएथा डाइरेक हो जाएगा फिर 17 कल में कर आऊँगा 18 नंबर देखो 18 नंबर कर पाओगे एंगल पाइट करना है प्लेयर एंगल पाइट करना है से दो दो एंगल पाइट करने के ने अपनलिस इंगल एंगल है 18 नंदर सम पूरा हो जाएगा प्लेयर इंटी नंबर करोगे फिर 19 नंबर करोगे फिर 15 नंबर करोगे फिर 21 भी ट्रेपीजियम पादा है 21 नंबर करोगे फिगर प्रोपर बनाओ देखो उसमें क्या है वे AD पैरेलल BC AD ऐसे है AD पैरेलल BC तो क्या करेंगे देखो ऐसे इक पादिलेटर बनाया पहले कौन है AD तो AD दरूपर रखनेंगे दूसरा क्या है वे BC तो नीचे आएगा रखने अपने चेक करेंगे ABCD बन गया यानि कि 21 नमबर करोगे फिर 22 नमबर करोगे बहुत होंवर्ट भी मिलेंगे बढ़ी बराबरे 22 नमबर तक के सम आपको होंवर्ट के अंदर करने बाखी के जो सम है वो हम लोग जो नेक्स्ट वीडियो के अंदर करें इस्टुडट् ये साम कमपलसरी होंवर कर के मुझे सहींग करने न आए तो भी मुझे बोलना है मैं सुलिशन करके सहींग करोगा बाट मैनी ओपडर्व जोलने कोई होंवर्ट सहींग करता नहीं बहुत कम स्टुनेंट है यह फे निश्वा है पे क्रिना भालावात है भूमी नामी है बस चुने हुए चार-पांच स्टुनेंट थे जो नाइन स्टाइडर में से हुझे होंवर्क सेंग करते हैं बोईस के अंतर तो कोई भी सेंग नहीं करता है इसका मतलब यह होता है कोई काम करते ही नहीं मैंने वोईस मेसेज रखा था बहुत सारे लोग ग्रूप में से रिमूब हो गए मैंने कर दिया काम नहीं करोगे आप भी रिमूब हो जाओगे इसलिए यह वर्ल होकर मुझे मैंनत करने ही पड़ेगे स्टुडार्ट यह ओनलाइन है मैंनत नहीं करोगे टेन स्टार्डर आपका अपलाइन आने वाला है आप डब्बे हो जाओगे बहुत पच्ता होगे पास होने के भी भाठे पड़ेगे समझ गए ता जोबी सब मेरे आपको होगा मिंग यह है आप आपको कमपन सरी करके मुझे सैंट करने है आज इतना रखते हैं घुडबाई शुक्त